नमस्कार, आप देख रहे हैं Kurukshetra 2024। मैं हूं आपके साथ प्राची पाराशर। देश के एक और सीएम के ऊपर जेल जाने का खतरा मंडरा रहा है। दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के खिलाफ ED और क्राइम ब्रांच एक्टिव है। ED तो कोर्ट भी पहुंच चुकी है। 7 फरवरी को उनके 5 समन पर ना आने को लेकर सुनवाई होगी। अब मामला क्राइम ब्रांच का भी गरमाया हुआ है। arvind kejriwal और उनकी पार्टी ने bjp पर आरोप लगाए थे कि bjp 7 विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए में खरीदने की कोशिश कर रही है। सीएम ने ट्वीट किया तो मंत्री आतिशी ने इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। अब क्राइम ब्रांच की टीम 2 दिन से उनसे सबूत मांग रही है, इस मामले में नोटिस दे रही है। चर्चा ये हो रही है कि करप्शन के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियां फ्री हैंड होकर एक्शन ले रही हैं। ऐसे में क्या अगली बारी kejriwal की है? क्योंकि इसी हफ्ते झारखंड के सीएम जमीन घोटाले के मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। क्या arvind kejriwal भी गिरफ्तार हो जाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है। इस बीच आज arvind kejriwal ने जांच एजेंसियों के समन और नोटिस को bjp का एजेंडा बताया। उन्होंने कहा कि bjp उन्हें जेल भेजना चाहती है, अपने साथ लाना चाहती है, लेकिन kejriwal ने दावा किया कि ऐसा उनके जीते जी नहीं होगा। सुनाते हैं आपको।
आज ये लोग हमारे इतना पीछे पड़े हुए हैं, आप लोग रोज अखबारों में पढ़ते होंगे। मनीष सिसोदिया को उन्होंने जेल में डाल दिया, बचाओ, कह रहे हैं उसने भ्रष्टाचार करा है। आज ये सारे हमारे पीछे पड़े हैं, सारी एजेंसी छोड़ दी, kejriwal के पीछे, संजय सिंह के पीछे, मनीष सिसोदिया के पीछे, सत्येंद्र जैन। उनका क्या कसूर है? मनीष सिसोदिया का कसूर है कि वो अच्छे स्कूल बना रहा था। सत्येंद्र जैन का कसूर है कि वो अच्छे अस्पताल और मोहल्ला क्लिनिक बना रहा था। आज अगर मनीष सिसोदिया स्कूलों पे काम नहीं कर रहा होता, ये उसको गिरफ्तार ना करते। आज अगर सत्येंद्र जैन ने मोहल्ला क्लिनिक और दवाइयों का इंतजाम नहीं किया होता, वो उसको गिरफ्तार नहीं करते। इन्होंने सारे षड्यंत्र रच लिए, लेकिन हमको झुका नहीं पाए। हमने कहा काम तो चलेगा, काम तो करते रहेंगे हम लोग। तुम अगर ये सोचो कि हम स्कूल बनाना बंद कर देंगे, स्कूल तो बनेंगे, चाहे kejriwal को भी जेल में डाल दो। तुम जो सोचो कि अस्पताल बनाना बंद कर देंगे, मोहल्ला क्लिनिक बनाना बंद कर देंगे, स्कूल तो अस्पताल तो बनेंगे, मोहल्ला क्लिनिक तो बनेगा, जनता का इलाज तो होगा, चाहे kejriwal को भी जेल में डाल दो। ये कहते हैं bjp में आ जाओ हम छोड़ देंगे। मैंने कहा बिल्कुल नहीं आऊंगा bjp में, कतई नहीं आऊंगा bjp में। क्यों आ जाए bjp में? नहीं आते bjp में। bjp में चले जाओ तो सारे खून माफ सब।
तो क्राइम ब्रांच इस मामले में पूछताछ करना चाहती है, जिस मामले में arvind kejriwal से बात करना चाहती है। एक बार फिर से वही कह रहे हैं arvind kejriwal कि bjp में बुलाना चाहते हैं, लेकिन जब सबूत मांग लिए तो arvind kejriwal पर फिलहाल सबूत दिखाते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। kejriwal ये कह रहे हैं कि bjp के षड्यंत्र है, लेकिन वो झुकेंगे नहीं। वहीं आज क्राइम ब्रांच के नोटिस पर आतिशी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि राजनीतिक आका पुलिस वालों से नौटंकी करवा रहे हैं।
दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी के घर पहुंचे, क्राइम ब्रांच का एक तथाकथित नोटिस लेके पहुंचे। कहते हैं कि ये नोटिस हम दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी के हाथ में ही देंगे। आज सुबह वही आधा दर्जन क्राइम ब्रांच के अफसर मेरे घर पहुंचे, दो तीन घंटे तक वहां पे इंतजार किया, कभी अंदर गए, कभी बाहर गए, कभी घर के पीछे के दरवाजे पे गए, कभी आगे के दरवाजे पे आए। कहते हैं जी क्राइम ब्रांच का नोटिस है और नो, नोटिस सीधा मंत्री जी के हाथ में देंगे। वैसे तो जो बेचारे क्राइम ब्रांच के अफसर आए, हमें उन बेचारों पे के दया ही आती है। दया इसलिए आती है कि जब पुलिस में आए होंगे, प्रमोशन के बाद इंस्पेक्टर बने होंगे, एसीपी बने होंगे, तो तब सोचा होगा कि पुलिस में आके देश की सेवा करेंगे, तब सोचा होगा महिलाओं की सुरक्षा करेंगे, तब सोचा होगा देशवासियों के लिए कुछ करेंगे। लेकिन आज उन बेचारों को टीवी की एक प्राइम टाइम नौटंकी बना के छोड़ दिया है उनके राजनीतिक आकाओं ने।
देखिए, इसी पर चर्चा करेंगे, लेकिन bjp ने भी करारा पलटवार किया है arvind kejriwal के हमलों पर। bjp के नेताओं ने कहा है कि arvind kejriwal सफेद झूठ बोल रहे हैं, लेकिन बच नहीं सकते।
कि arvind kejriwal जी केवल और केवल वो हमारे दिल्ली की जनता को गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि शराब घोटाले में वो फंस चुके हैं और वो किसी भी दिन जो है जेल जा सकते हैं। इसलिए वो जनता को ये गुमराह करने की और वो पूरा डायरेक्शन चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, ये कह के कि मेरे को bjp वाले बोल रहे हैं, जबकि सच ये है कि हमने खुद जाके दिल्ली पुलिस कमिश्नर से शिकायत की कि आप इसकी जांच कराइए, जो बार-बार हमारे ऊपर में झूठे आरोप लगाते हैं arvind kejriwal जी, वो ऐसा क्यों करते हैं, और अगर उनके किसी विधायक को कोई बात किया है, कोई फ़ोन किया है, कोई मिला है, तो उसको हमें बताना चाहिए। हमें नहीं बताए तो पुलिस को बताना चाहिए, पुलिस को ना बताएं तो मीडिया में बताना चाहिए, मगर आप जो है आरोप लगाकर ऐसे भाग नहीं सकते हैं। तो arvind kejriwal जी ने जब अपने विधायकों से कहा कि तुम ऐसा झूठा ही बोल दो कि तुम्हें फ़ोन आया, तो सारे विधायकों ने मना किया। इसलिए उन्होंने सोचा मैं अपने ऊपर ही ले लेता हूँ कि मेरे को अब ऐसा बोल रहे हैं bjp वाले, जो कि सरासर झूठ है।
इसी पर करेंगे चर्चा। दो खास मेहमान मेरे साथ जुड़ चुके हैं, शहजाद पूनावाला प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी और आदिल खान प्रवक्ता आम आदमी पार्टी। बहुत स्वागत है आप दोनों का। आदिल खान जी, मैं आपसे शुरुआत कर रही हूं, जिसे आप टीवी के प्राइम टाइम की नौटंकी बता रहे हैं और जिन क्राइम ब्रांच के पुलिस अफसरों को आप डरे हुए बता रहे हैं, वो डरे हुए पुलिस वाले आप ही की तो मदद करने आए थे। आपने गंभीर आरोप लगाए, bjp आपको तोड़ रही है, दे दीजिए सबूत, एक्सपोज करिए इनका चेहरा।
देखिए प्राची जी 2014 के अंदर भारतीय जनता पार्टी दिल्ली प्रदेश के उपाध्यक्ष शेर सिंह डागर थे। उनको हमने सबूत के साथ, वीडियो के साथ पुलिस को दिया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था। मैं पूछना चाहता हूं क्राइम ब्रांच के आकाओं से कि उस पर आपने क्या किया, शेर सिंह डागर को जेल हुई, क्या पूछताछ हुई, क्या चार्जशीट हुई? और दूसरी बात यह है कि देखिए, हम इसका भी सबूत दे देंगे।
हम्म।
आज आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप अपना कैमरा लेकर के घूम जाइए देश के किसी भी राज्य में, जो गैर राजनीतिक लोग हैं वो भी बता देंगे कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से पूरे देश में ऑपरेशन लोटस करके सरकारों को तोड़ती है, विधायकों को खरीदती है और सरकारों को गिराती है। और बहुत, ये कोई नई बात नहीं है, किसी से छुपी हुई बात नहीं है। आप देखिए, मैं बता रहा हूं, उनसे जाकर शहजाद पूनावाला जी भी पूछ लें और दिल्ली पुलिस भी जाकर उनसे पूछताछ कर ले और इनके आका भी उनसे पूछ लें।
आपसे ना पूछें।
2016 के अंदर उत्तराखंड में 9 कांग्रेस के विधायक,
अच्छा, आपसे ना पूछें, आप जो इतने बड़े बड़े दावे, प्रेस कॉन्फ्रेंस, ट्वीट करते हैं, एक मिनट आदिल जी, आप इतने बड़े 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 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, आपके नेता सोशल मीडिया पर लिख रहे थे, अब जब आ गई पुलिस आपके पास ये पूछने के लिए कि बताइए वो कौन लोग हैं जो आपके नेताओं को तोड़ना चाहते हैं, आपके विधायकों को 25 करोड़ रुपए में खरीद रहे हैं, तो ये क्या, इसमें क्या गुनाह कर दिया क्राइम ब्रांच ने?
हमसे भी पूछे, मैं, मैं बता रहा हूं, नहीं मैं, मैं तो
मदद ना करे आपकी?
नहीं, हम कह रहे हैं कि हम बता तो रहे हैं किससे पूछना, आप जाइए पूछिए, हम मना थोड़े कर रहे हैं। आप पूछिए, 2016 में उत्तराखंड के अंदर 9 कांग्रेस के विधायक को तोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया गया। ये वही लोग थे जो हमारे विधायकों से संपर्क कर रहे थे। 2019 के अंदर गोवा में 14 कांग्रेस के एमएलए को तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराकर वहां की सरकार गिराकर सरकार भाजपा की बनाई गई। वही लोग थे जो हमसे संपर्क में थे।
हम्म
कर्नाटक के अंदर 2019 में जेडीएस और bjp के 17 एमएलए तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराकर bjp की सरकार बनाई गई। ये वही लोग थे।
जी,
एमपी के अंदर 2020 में किसने नहीं देखा किस तरीके से 29 कांग्रेस के विधायक तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराए गए, ये वही लोग थे।
मैं ये सुन चुकी हूं, अभी अभी आपके नेता को मैंने सुनवाया है, आपके मंत्री जी को मैंने सुनवाया है। मैं मैं इससे आगे निकलकर आपसे आदिल खान जी ये जानना चाह रही हूं कि आप सबूत देने में किस बात से बच रहे हैं?
महाराष्ट्र में,
आप बार बार कहते हैं कि उनसे पूछें, इनसे पूछें, तो क्या दिल्ली की क्राइम ब्रांच, अभी तक तो चलिए ED जो कर रही थी वो गैरकानूनी था, कोर्ट में चला गया मामला, अब क्या क्राइम ब्रांच भी या दिल्ली पुलिस भी आपसे पूछकर काम करेगी कि आपके इशारे पर काम करेगी कि जाइए इनसे पूछिए, जाइए उनसे पूछिए, हमसे ना पूछें, हमने आरोप लगा दिए, हमारी अब कोई जिम्मेदारी नहीं है।
अरे हम देखिए प्राची जी, पिछले 3 दिनों से जो भारतीय जनता पार्टी द्वारा संचालित दिल्ली के अंदर क्राइम ब्रांच नौटंकी कर रही है, वो सबने देखा है।
हम्म
वो हमने समन देखा और आपने भी देखा, जो जो चिट्ठी दी है वो आपने भी देखा और हमने भी देखा है।
देखिए।
ना उस पर कोई एफआईआर का जिक्र है, ना उस पर कोई समन है, वो एक सिंपल सी चिट्ठी है जो देकर गई है। और किस तरीके से पहले क्राइम ब्रांच की टीम पहुंचती है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के लोग मीडिया के लोगों को भेजते हैं। आपने देखा कि कल हमारे एक वरिष्ठ पत्रकार प्रवक्ता ने, जैस्मिन शाह जी ने जब क्राइम ब्रांच से पूछा कि भैया बताओ कौन सी चिट्ठी लाए हो जो आपको सीएम साहब के हाथ में ही देना है, तो बोलते हैं जी मीडिया के सामने बात नहीं करेंगे।
हम्म।
इससे साफ जाहिर है कि जिस पुलिस को दिल्ली के अंदर क्राइम को रोकना था वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की तरह काम करने लगती है।
सब पर बात करेंगे लेकिन सबूतों पर बात नहीं करेंगे आदिल खान जी। मैं तो सर देखिए, सर एक मिनट, आदिल जी, आदिल जी, चाहे दिल्ली की क्राइम ब्रांच आपको नौटंकी लग रही हो, चाहे मेरे सवाल आपको गलत लग रहे हो, लेकिन हम तो आपकी मदद ही करना चाह रहे हैं ना। मैं भी जानना चाह रही हूँ ताकि मैं आज शहजाद पूनावाला जी से खड़ा करके पूछूं कि आपके नेता या आपकी किस, आपसे जुड़े हुए किसी भी व्यक्ति ने फोन क्यों कर दिया। आपको तो सबूत हाथों हाथ दिखा देने चाहिए। रिकॉर्डिंग्स की बात आप लोगों ने की।
चलिए चलिए, जो आप, आप शहजाद पूनावाला जी से सवाल पूछना चाहती हूं तो पूछिए कि 2014 में जब ये कांग्रेस के अंदर थे तब की बात मैं बता रहा हूं।
हम्म।
2014 में हमने सबूत के साथ बताया था कि भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश के उपाध्यक्ष ने हमारे विधायक को खरीदने की कोशिश की और उसका सबूत दिया था।
अरे सर, जब जो आप कहेंगे वो तो मैं अब नहीं पूछूंगी ना, जो आप कहेंगे वो मैं पूछूंगी नहीं होगा।
उस पर क्या हुआ पूछ लीजिए, वो पूछ लीजिए ना।
क्राइम ब्रांच आपके मुताबिक आपसे पूछताछ करे, ED आपके मुताबिक आपको समन करे, और अब मैं भी आपके मुताबिक शहजाद पूनावाला से सवाल करूं तो ये नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा।
दूसरा, दूसरा हमने एक लंबी एक नहीं, हम कहां कह रहे हैं, हम कह रहे हैं संविधान के मुताबिक हमसे पूछ नहीं, आप संविधान के मुताबिक, आप संविधान के मुताबिक पूछताछ करेंगे ना।
अब चलिए ठीक है, मैं पूछ लेती हूँ, आप तो बताएंगे नहीं सबूत कहाँ है, सबूत कहाँ चले गए। अरे उसी संविधान में क्राइम ब्रांच आता है, उसी संविधान में ED भी आती है, जिसे आप हर बार अपने दरवाजे से लौटा देते हैं।
आप संविधान, अरे आप, आप संविधान के नहीं, वो संविधान के तहत अगर क्राइम ब्रांच आया होता, उस संविधान, उस संविधान के तहत अगर क्राइम ब्रांच आया होता तो ये नौटंकी नहीं हुई होती दिल्ली के अंदर।
शहजाद पूनावाला जी रुक जाइए, अब रुक जाइए आदिल जी। अरे क्या नौटंकी है, नोटिस देने के लिए गए थे, इसमें क्या नौटंकी है, फिर भी जान लेती हूँ शहजाद पूनावाला जी। आप देखिए आका, एक मिनट रुक जाइए, अरे रुक जाइए आदिल जी, आदिल जी बोल दूं, बोल दूं आदिल जी, अब मैं बोल दूं, मैं बोल दूं एक बार।
अरे आपने क्या नहीं देखा, क्या नोटिस थी वो, कौन सा एफआईआर उस पर दर्ज था, कौन सा उस पर एफआईआर दर्ज था, कौन सा सम्मन था उसमें? हाँ
शहजाद पूनावाला जी अब ये जवाब दीजिए, आदिल, आदिल खान जी और उनकी पूरी पार्टी ये कह रही है कि ये नौटंकी हो रही है क्राइम ब्रांच की तरफ से और वो करा रहे हैं उनके आका।
बिल्कुल बोलिए, बिल्कुल बोलिए।
आका का मतलब आप लोग, भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि आप परेशान करना चाहते हैं उन्हें।
देखिए, लगातार छः सात मिनट उन्होंने, उनको आपने मौका दिया, मैंने एक शब्द भी नहीं बोला। तो मैं आदिल जी से केवल, क्योंकि मेरे मित्र भी है, तो एक करार चाहता हूँ कि हम एक दूसरे के बीच में ना बोले, दो ही गेस्ट है, दो ही लोग।
दो ही लोग हैं, एक एक करके बोलेंगे आदिल जी, अच्छा रहेगा।
मैं अपनी पूरी बात को कर दूं और मैं आधा समय लूंगा उनसे, तो मुझे उम्मीद है कि वो ये करार को मानेंगे। देखिए, ऐसा है कि आज एक मॉडल बन चुका है डकैती एंड बकैती। पहले डकैती करना है शराब में, दवा में, दारू में, और फिर उसके बाद बकैती आके करनी है। और देखिए कितनी विचित्र स्थिति है, जब आरोप इन पे लगते हैं और कोर्ट के द्वारा लगते हैं, कोर्ट कहती है तीन सौ अड़तीस करोड़ जो है खा गए हैं, कोर्ट उनको राहत नहीं देती है, तो आरोप लगते हैं तब भी भागते हैं, और जब आरोप लगाते हैं तब भी भागते हैं। मतलब कि आरोप लगे तो ऑन the run, और आरोप लगा के हिट एंड रन। अब ये हिट एंड रन आरोप क्यों कह रहा हूं मैं आपको, दो, एक टेक्निकल आंसर है, एक पॉलिटिकल आंसर है। टेक्निकल आंसर पहले सुन लीजिए। अभी जब कोई अपराध होता है जिसमें मर्डर हो गया या कुछ हो गया तो एफआईआर डायरेक्टली हो जाती है। जो ऐसे अपराध होते हैं कि तेरी और मेरी बात के बीच में संकट पैदा हो जाता है तो दिल्ली पुलिस इंक्वायरी के लिए नोटिस जारी करती है सीआरपीसी 41 में। वो स्वरूप में उसमें लिखा नहीं जाता, उसमें लेटर की तरह ही जाता है कि आपने कहा है इससे सम, एक संभावित एक अपराध के दृष्टि की तरफ से दिख रहा है कुछ, तो आप आइए और जानकारी दीजिए हमें। इस प्रकार से एक नोटिस जाता है। इस नोटिस में आप भास्कर से पूछ लीजिए जो कवर करता है आम आदमी पार्टी, उसमें क्वेश्चनर भी है। अब क्वेश्चनर के बारे में जैस्मिन शाह ने नहीं बताया, एफआईआर समन नहीं है, समन जो है और नोटिस जो है 62 सेक्शन पढ़ लीजिए सीआरपीसी का, पर्सनली ही पहले डिलीवर करना होता है। अगर पर्सनली ना हो तब जाकर उसके पास छोड़ा जाता है या ईमेल से वगैरह दिया जाता है। ये टेक्निकल बात हो गई। टेक्निकल बात यह भी है कि अगर मैं आरोप लगाता हूं पब्लिक सर्वेंट को घूस मिल रही है तो ये आरोप मुझे ही जाके देना है। अगर मैं ये जानकारी अपने पास रखूं तो इसका मतलब कि मैं भी एक अपराध को बचा रहा हूं पीओसीए के अंदर। और इसीलिए 2013 से ये लगातार आरोप लगा रहे हैं, 2013, 14, 19, 22 में लगा रहे हैं कि हम इनकी पार्टी तोड़ना चाहते हैं। बाकी सब छोड़ दीजिए, मैं लास्ट आरोप लेकर आया हूं 25 अगस्त का 2022। सुनिए, ये IndiaTV की रिपोर्ट सुनिए, इसमें जो है कहा जा रहा है,
एक ऑडियो टेप की सौरभ की बात हो रही थी, उसके लिए अभी तक कुछ नहीं बताया हमारी पार्टी। सही समय पे सब कुछ आपके सामने रखेंगे और ऐसे ऐसे सबूत सामने रखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पैर के नीचे से जमीन निकल जाएगी।
चलिए ये 25 अगस्त का है, ये IndiaTV की ही ऑडियो है, वीडियो है। तो 25 अगस्त 2022 को इन्होंने कहा हमारे पास ऑडियो टेप है, मतलब एक कॉग्निजेबल ऑफेंस, पीओसीए का offence, prevention of corruption act का ऑफेंस हुआ है, पब्लिक सर्वेंट की जानकारी में। सौरभ जी तो आज मंत्री है, उनके पास ऑडियो टेप है, डेढ़ साल से अभी तक रिलीज नहीं किया। इसका मतलब ये बहुत बड़ा ऑफेंस हो गया। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, अब देखिए मुझे एक बात बताइए कि जो ED के समन्स है वो पांच बार समन इनको मिले, अगर ये समन गलत थे, संवैधानिक नहीं थे, तो जाकर क्वॉश करवाते, जाकर स्टे लेते। और संजय सिंह, मनीष सिसोदिया के ऊपर सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक किसी ने राहत नहीं दी है, यह भी असंवैधानिक है। अभी संविधान आपको सिखा रहे, संविधान के मुताबिक होना चाहिए।
नहीं, उसमें ये पीएमएलए कोर्ट को दोष देते हैं, कहते हैं कि पीएमएलए को, पीएमएलए जो कानून है वो है ही ऐसा।
हाँ, बहुत अच्छा आपने मुझे पूछ लिया। शुरुआती दौर में ही प्राची जी मैं आपके स्वागत करता हूं इस सवाल का। क्यों? क्योंकि केवल ED के मामले में यह नहीं है बंद, सीबीआई के मामले में भी बंद है। सीबीआई जो है पीएमएलए में नहीं करती जांच, वो करती है आईपीसी और पीओसीए में, और पीओसी और आईपीसी में मनीष सिसोदिया को हाई कोर्ट ने रिफ्यूज किया है बेल। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं केवल आधी अधूरी, और ये कह रहे हैं ना ED खराब है, ED बहुत खराब है, चलिए मैं मान लेता हूं ED बहुत खराब है। सुनिए, एक ये है ED के बारे में छत्तीसगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा, 10 सेकंड, 10-15 सेकंड और आदिल भाई फिर आप समय पूरा लीजिए।
आ रही हूं मैं आदिल जी, फिर आ रही हूं।
Chhattisgarh liquor scam, ED should arrest CM Bhupesh Baghel, interrogate him, says Aam Aadmi Party. मतलब अपने मामले में गुनहगार और दूसरों के मामले में भ्रष्टाचार। और दूसरी बात, मैं एक लास्ट ऑडियो सुनाना चाहता हूं शराब घोटाले में, सुनिए।
मामला है, ये शिक्षा का मामला नहीं है।
शराब की बात हो रही है, शिक्षा पर छुपने का काम।
ये सुप्रिया श्रीनेत, आदिल भाई चलिए मैं पलटू, आप मुझे कहेंगे, मुझे आप दस चीजें बोल देंगे, सारी चीजें स्वीकार है मुझे। मैं आपसे कह रहा हूं आपकी तो साथी है सुप्रिया, कांग्रेस पार्टी, ये क्यों आपके खिलाफ हो गए?
अच्छा दीजिए अब जवाब, आप दीजिए आदिल जी, आप इस बात पर जवाब दीजिए। देखिए दो बातें हैं, दो दो मामले चल रहे हैं। आप बार बार arvind kejriwal भी कह रहे हैं कि देखिए मुझे तो bjp झुकाना चाहती है, मैं झुकूंगा नहीं। एक तो ED का मामला, आप तो नहीं गए कोर्ट, अब ED चली गई कोर्ट, अब तो शायद आप लोगों को पेश होना होगा। दूसरा क्राइम ब्रांच, अब क्राइम ब्रांच नोटिस देकर आपसे यही तो कह रही है कि साहब आपके पास जो जानकारी है हमें दे दीजिए, इसमें क्या परेशानी होगी आपको?
देखिए, अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने एक बात कही, डकैती और बकैती। अरे हम भी तो कह रहे हैं कि डकैती और बकैती तो देश में चल रही है, बल्कि बकैती और डकैती चल रही है। आप देखिए कि देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि एक व्यक्ति जो सत्तर हजार का करोड़, सत्तर हजार करोड़ का घोटालेबाज है, उस अजीत सिंह पवार को आप ला करके महाराष्ट्र का उप मुख्यमंत्री बना देते हैं। तो इसका मतलब प्रधान जी, जी प्रधानमंत्री जी बकैती और डकैती कर रहे थे। शहजाद भाई कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। हेमंत बिस्व शर्मा के बारे में हमारे देश के आदरणीय गृह मंत्री जी ने कहा कि ये जेल में इससे चक्की पिसवाएंगे, चक्की पिसवाएंगे, चक्की पीसिंग बुकलेट बांट रहे थे, उसको ला करके असम का मुख्यमंत्री बना देते हैं। तो शहजाद भाई ये कह रहे हैं कि वो भी बकैती और डकैती कर रहे थे। दूसरी तरफ एक नाम है छगन भुजबल का, वो जब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो ED जाके कोर्ट में कहते हैं कि साहब इनकी तो फाइल ही गायब हो गई। तो भैया इससे ज्यादा बकैती और डकैती देश में कौन सी पार्टी कर सकती है?
ठीक है,
महाराष्ट्र के अंदर विधानसभा के अंदर खोखे खोखे पचास खोखे के नारे लगे, कौन बकैती और डकैती कर रहा है? जहां जहां आपकी सरकारें नहीं हैं वहां सबसे पहले आप सीबीआई और ED भेजते हो, उसके बाद प्रलोभन देते हो, ऑपरेशन लोटस करते हो, और जब कुछ नहीं हो पाता है तो आप उसको जेल भेज देते हो।
अब ये हो गया एक मसला। आपने जितने नाम लिए हैं सर, आपने जितने नाम लिए आदिल जी, एक एक नाम पर अभी मैं जवाब लूंगी।
जी
ये मेरे भी सवाल हैं और शहजाद जी से मैं उम्मीद करूंगी कि मेरे इन सवालों का जवाब वो देंगे
स्पेसिफिक जवाब,
नहीं, ये बड़ी
एक एक नाम पर।
बिल्कुल
लेकिन मेरा सवाल छूट गया ना आदिल जी, अब देखिए ना, आप इन पर आरोप लगाते रह गए और मेरा सवाल तो छूट गया कि ED गैर कानूनी कर रही थी तो आप कोर्ट नहीं गए।
लंबी फहरिस्त है। नहीं, आपके देखिए देखिए
दूसरा, एक मिनट, क्राइम ब्रांच जो आपको बुला रही है, मुझे इसमें परेशानी सिर्फ इतना बता दीजिए, आप कह रहे हैं हमें परेशान कर रही है, अरे आपको बुलाकर आपसे सिर्फ यही तो पूछ रही है कि बताइए आपके पास क्या डिटेल है, कौन से सात विधायक है आपके जिन, जिनको तोड़ने की कोशिश की गई।
देखिए प्राची जी, मैं वही कह रहा हूं कि क्राइम ब्रांच आई होती, चुपचाप आकर के जैसे क्राइम ब्रांच नोटिस सर्व करती है, जैसे सम्मन सर्व करती है, उस तरीके से सम्मन कर देती तो हम नहीं कहते कि कोई नौटंकी हो रही है। पर क्राइम ब्रांच आती है, उसके बाद मीडिया भी आती है और क्राइम ब्रांच पांच पांच घंटे बैठी रहती है और जो चिट्ठी देती है वो एक नॉर्मल चिट्ठी होती है, उस पर कोई एफआईआर का जिक्र नहीं है, उस पर कोई समन का जिक्र नहीं है,
आ रहे
बताया मैंने, एफआईआर भी नहीं
अब एक
उस पर कुछ है ही नहीं।
हुई।
अब एक बताऊं आदिल जी, आदिल जी फिर जल्दी से जा रही हूं मैं शहजाद जी के पास, एक कॉन्ट्रडिक्शन बताऊं, आप एक बार कह देते हैं कि क्राइम ब्रांच की टीम मीडिया से डरी हुई है और एक तरफ कह देते हैं मीडिया को लेकर आई।
भाई हम जवाब देने के लिए कहां मना कर रहे हैं, पर कुछ पूछोगे तब तो जवाब देंगे। दूसरी चीज,
अब ये किस तरीके का डर है कि खुद ही मीडिया को लेकर आ रही है क्राइम ब्रांच की टीम?
अरे आपको नहीं पता, आप आपने नहीं देखा, आपने देखिए देखिए देखिए, अब इस पर सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए, तीस सेकंड दे दीजिए, मैं जवाब बता देता हूं।
सब देखा मैंने, तभी तो पूछ रही हूं आपसे। हाँ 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 बोलिए ना, बोलिए बोलिए।
अरे तीस सेकंड, तीस सेकंड। देखिए, ED की उस क्राइम ब्रांच की टीम, क्राइम ब्रांच की टीम माननीय मुख्यमंत्री जी के घर पहुंचती है, भारतीय जनता पार्टी के लोग वहां पर मीडिया भेज देते हैं।
हम्म
ये वही क्राइम ब्रांच की टीम है जो आज पूरे हिंदुस्तान में दिल्ली के अंदर सबसे ज्यादा क्राइम हो रहा है, तीन लाख केस रजिस्टर्ड हो रहे हैं और चार्जशीट।
यानी सब कुछ आप ही के साथ गलत हो रहा है आदिल खान जी।
अरे सुन सुन तो लीजिए, आप सुनना ही नहीं चाहती हैं, आप सुनना ही नहीं चाहती हैं, तो सुनिए ना, मेरी बात तो सुनिए।
अब देखिए, नहीं मैं सुन रही हूँ, अरे मैं सुन रही हूँ आदिल जी, मुझे नहीं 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 मुझे आपत्ति इस अरे मैं सुनना चाहती हूँ, पूरा देश सुनना चाहता है, पूरा देश आपसे सबूत मांग रहा है कि भाई दे दीजिए सबूत। शहजाद पूनावाला की पार्टी इतनी खराब है तो सबको पता चल जाएगा, आपको तो मदद हो जाएगी।
अरे हम तो दे बता तो रहे हैं कि आप जाके एमपी में पूछो सबूत, आप एमपी,
शहजाद नहीं तो आपसे क्यों ना पूछे, आपसे क्यों ना पूछे, आपने आरोप लगाया है तो आपसे पूछ रहे हैं शहजाद जी।
एक एक सेकंड, एक एक सेकंड सुनिए
नहीं, अब तो मेरा समय है भाई।
आप रुक जाइए आदिल जी, पूरा समय मिला है, आप रुक
मेरी बात, अरे सुन तो लो,
नहीं आ,
जाइए, एक मिनट एक मिनट। आपने तीन तीन चार नाम लिए इन्होंने,
मैं उसका स्पेसिफिक जवाब
आप समय कहां
अजीत पवार,
देना चाहता हूँ।
देते हो?
और आदिल भाई कृपया करके, मैंने आपके एक भी बीच में नहीं बोला, मैं सारे नाम मुझे याद है, मैंने लिख लिए, छगन भुजबल का भी नहीं।
हिमंता, हाँ हाँ,
देखिए, पहले तो मैं बता दूं कि आदिल भाई, आपकी पार्टी का तो बकैती का ऐसा रिकॉर्ड है कि गडकरी जी से भी माफ़ी मांगी और किस किस से, अरुण जेटली जी से भी माफ़ी मांगी, छोड़ देते। मैं आना चाहता हूँ स्पेसिफिक आंसर्स पे। ऑडियो टेप का हालांकि आपने आंसर नहीं दिया, पर आपने छगन भुजबल का नाम लिया, आपने कहा हमने केस बंद करवा दिया। छगन भुजबल के बारे में एविडेंस नंबर वन मैं आपको पेश कर रहा हूँ Prachi ji. ACB's 2013 probe report gives Chhagan Bhujbal clean chit. 2013 में महाराष्ट्र में किसकी सरकार थी? आदरणीय, परम आदरणीय पृथ्वीराज चौहान की, ये देख लीजिए। ओके, चलो अब हेमंत बिस्वा शर्मा पे आते हैं। हेमंत बिस्वा शर्मा पे बिल्कुल सही बात है, हमने बहुत आरोप लगाए। 2015 में वो हमारी पार्टी में आए तो हमारे अध्यक्ष ने उस समय कहा कि इनके ऊपर केस चलेगा, केस चला, हाईकोर्ट तक गया, इनकी मंडली गई थी हाईकोर्ट, क्लीन चिट मिला, कुछ नहीं निकला, तो हमने स्वीकारा हाईकोर्ट को। पर यही कोर्ट जब कहता है 338 करोड़ का मनी ट्रेल है, यही कोर्ट जब मनीष सिसोदिया को बेल नहीं देता है, यही कोर्ट जब विजय नायर और संजय सिंह को कहता है कि आप वेंडेटा वेंडेटा मत चीखे, कुछ है नहीं, तभी कि नहीं मानते। चौदह पार्टियां गई थी ना ED के ऊपर, क्या हुआ उधर? तो कोर्ट की बात तब नहीं माननी है। ठीक है, छोड़ देते हैं इस बात को। अब आते हैं आखिरी बात पर कि देखिए, मैं इनसे स्पेसिफिकली आज पूछ रहा हूं कि आपने अगर शराब घोटाला नहीं किया है, अच्छा अजीत पवार का भी देते तो फिर मुझे तीस सेकंड और दे दीजिए।
अजीत पवार छूट गया, फिर वो कहेंगे अजीत पवार पर जवाब नहीं दिया। हाँ।
अजीत पवार के विषय पर ये पहले ऐसे राजनीतिक लोग हैं जो कहते हैं, अगर कोई इनको भ्रष्ट ना कहे ना तो कहते हैं नहीं नहीं हमने किया है भ्रष्टाचार। मान्यवर सत्तर हजार करोड़ का भ्रष्टाचार का आरोप उस समय की सरकार पर लगाया था, और अगर उस समय की सरकार कांग्रेस की द्वारा संचालित सरकार थी, कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर था, तो आप मान रहे हैं ना कि वो भ्रष्ट है। अब बताइए मुझे कि कांग्रेस की भ्रष्ट सरकार के साथ आप काहे बैठे हैं? क्योंकि अजीत पवार तो उन्हीं के साथ थे और बिना मुख्यमंत्री के दस्तखत के कोई भ्रष्टाचार हो नहीं सकता। तो बताइए कि उस समय के मुख्यमंत्री भ्रष्ट थे कि नहीं थे, पहले वो आप क्लैरिफाई कर दो। और आखिरी बात, चलिए ये सब तो चलिए आरोप प्रत्यारोप आदिल मुझ पर लगाएंगे, मैं उन पर लगाऊंगा, तो ये चल इसको हटा देते हैं। एक ही व्यक्ति है जो राजनीतिक पटल पर कन्विक्टेड करप्ट है, लालू प्रसाद यादव। इनके बारे में तो हमारे परम आदरणीय arvind kejriwal जी ने ट्वीट करके कहा था कि Lalu Prasad is corrupt and has made crore in fodder scam. बाकी सब छोड़ दीजिए, करप्शन के पैमाने पर आदिल जी, क्या लालू प्रसाद करप्ट कन्विक्टेड है, हाँ या ना? क्या आप उनको करप्ट मानते हैं? अब मुझे देखिए दया आने लगेगी, जैसे आतिशी को दया आ रही थी ना दिल्ली पुलिस पे, मुझे दया आने लगी कि दवा भी नहीं छोड़ी, दारू भी नहीं छोड़ी और लालू का हाथ पकड़कर बैठे हैं, जो कहते थे एक समय पर अन्ना जी की उंगली पकड़ करके पहले इस्तीफा फिर जांच, आज इस्तीफा दूर की बात जांच में शामिल नहीं होते और लालू जी के साथ बैठे हैं।
अच्छा ठीक,
बताइए। और एक लास्ट स्टेटमेंट, दस सेकंड और अगर आदिल जी आप दे दे तो। आपने कहा कि देखिए हम टारगेट करते हैं, हमारे बोलने पर कार्रवाई कीजिए, हमने आपको स्टेटमेंट दे दिया, कार्रवाई कीजिए। चलिए एक कार्रवाई तो आपके स्टेटमेंट पर कर दी हमने,
करानी है, सोनिया गांधी को गिरफ्तार करो, दो दिन उसका इंटेरोगेशन करो, देखो पता चलेगा।
ये तो आप ही का स्टेटमेंट था ना, आपने अभी कहा कि हमने स्टेटमेंट दे दिया, जाकर कार्रवाई करो, तो देखो कार्रवाई हो गया, बोले स्वीकार्य।
अच्छा ठीक है। आदिल जी, इन तमाम आरोपों का जवाब दीजिएगा। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रही हूँ, ब्रेक से फौरन वापस लौटेंगे। देखते रहिए Kurukshetra 2024। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं Kurukshetra 2024। आदिल खान जी, देखिए अजित पवार हो, चाहे छगन भुजबल हो, चाहे हिमंता हो, सब पर जवाब दे दिया अब तो शहजाद पूनावाला जी ने, अब आप भी जवाब दीजिए। एक तो लालू पर स्टैंड पूछ रहे हैं आपसे, और दूसरा मेरा सवाल तो अभी भी बरकरार है, मैं अभी भी नहीं समझ पा रही कि क्राइम ब्रांच का आपको बुलाकर आपसे सबूत मांग लेना परेशान करने जैसा क्या है इसमें।
अब आप अगर सुन लेंगे, बीच में नहीं बोलेंगे तो मैं बोलूंगा, क्योंकि आप मेरे बीच में तो लगातार बोलती रहती हैं।
बोलिए बोलिए। अब तो सब कुछ आपके हिसाब से चलता है आदिल जी, क्राइम ब्रांच भी आपके हिसाब से आए, हम भी अपने हिसाब से शो करें।
देखिए नहीं, देखिए मेरे हिसाब ना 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 ना, हम नहीं चाहते कि हम नहीं चाहते कोई मेरे हमारे हिसाब से चले, पर कम से कम देश संविधान के हिसाब से चले, ये हम चाहते हैं।
बिल्कुल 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 बोलिए।
ये तो हम चाहते हैं ना कि पांच घंटे क्राइम ब्रांच बैठ करके नोटिस दे, जो वो चिट्ठी देकर जाता है, उस पर उस पर किसी समन का जिक्र नहीं, उस पर किसी एफआईआर का जिक्र नहीं, तो आप क्या बार बार पूछ रहे हैं कि सबूत दीजिए।
हाँ हाँ बिल्कुल बोलिए।
अभी हमने लंबी फहरिस्त आपको बताया कि किस तरीके से अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग विधायकों को, अलग अलग सरकारों को तोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया गया, उसके खिलाफ आज तक जांच क्यों नहीं हुई? हमने एक लंबी फहरिस्त आपको बताई कि किस तरीके से इस देश के अंदर बड़े-बड़े नेताओं को, बड़ी-बड़ी पार्टियों को सीबीआई और ED का डर दिखाकर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया गया, उनके खिलाफ आज तक कार्रवाई क्यों नहीं हुई? हमने आपसे बहुत सारे नाम बताए और मैं फिर कहता हूं कि जिस दे, जिस देश के अंदर छगन भुजबल की फाइल ED ये कहती है कोर्ट में कि गायब हो गई, हसन मुशर्रफ जैसे लोग जिनके पेट्रोल पंप तोड़े जा रहे थे उनको रात के अंधेरे में मंत्री बना दिया गया, उस देश के अंदर आप कह रहे हैं सीबीआई और ED और क्राइम ब्रांच और पुलिस काम कर रही है, वो राजनीतिक इशारों पर काम नहीं कर रही है, वो किसी एक अपने आका के इशारे पर काम नहीं कर रही कर रही है।
हम्म
इसका जब जवाब देते हैं तो आप सुनना नहीं चाहते हैं।
हम्म
देखिए बड़ी साफ बात है कि जिस तरीके से शहजाद पूनावाला ने आपके नेशनल चैनल पर बैठकर झूठ बोलने का काम किया है, मुझे लगता है कि देश के हर लोग जो देख रहे होंगे आपके चैनल को, वो सब जानते हैं कि इस देश के अंदर ऑपरेशन लोटस किस तरीके से चल रहा है, किस तरीके से चारों तरफ लोगों को डराया धमकाया जा रहा है।
अभी देखिए। हम्म
ईस्ट इंडिया कंपनी याद करिए, जब ईस्ट इंडिया कंपनी इस देश के अंदर आई थी तो उसने एक चारों तरफ घूम घूम करके जो उस वक्त के राजा थे, जो उस वक्त के नवाब थे, उनको अपने यहां शामिल कराया था। पर उस वक्त ऐसे भी लोग थे जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी से लड़ाई लड़ाई लड़ी और आज हिंदुस्तान के इतिहास जब तक लिखा जाएगा तब तक उन लोगों का नाम याद रखा जाएगा।
अब देखिए, अब अब मैंने आपको बिना टोके आपके बीच में मैंने आपको बोलने दिया। रुकिए, अब एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए। अब आदिल जी, आप बिना टोके में आई, बिना टोके मैंने आपको पूरा बोलने दिया, लेकिन मेरा सवाल फिर वहीं का जस का तस है। आप कहेंगे कि मैंने तो जवाब दे दिया, आप इस पे थोड़े से एग्रेशन में भी आ जाएंगे, लेकिन मैंने आपसे सवाल महाराष्ट्र को लेकर तो नहीं पूछा था, मैंने आपसे सवाल उन बाकी जगहों को लेकर तो नहीं पूछा था जहां जहां सरकारें गिरी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार मिली। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन जगहों का नाम तो नहीं लिया था। मुझे तो बड़ा स्पष्ट याद है, आतिशी तो दिल्ली की बात कर रही थी, मुख्यमंत्री arvind kejriwal भी दिल्ली की बात कर रहे थे, तो दिल्ली पर सबूत दीजिए ना।
अरे तो भाई मैं कहाँ कह रहा हूं, हम कहाँ भाग रहे हैं? हमने 2014 में सबूत भी तो दिया था, हमने तो भारतीय जनता पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट का नाम भी लिया था, हमने वीडियो भी दिखाई थी, हमने ऑडियो भी दिया था। उस पर पुलिस ने क्या किया वो भी पूछ लीजिए इनसे एक बार, इनसे पूछिए क्या हुआ उस पर।
अच्छा चलिए, ये सवाल पूछ लेती हूँ, लेकिन 2014 में, अच्छा पूछ लेती हूँ।
आपको, आपको जो लोग आपके पार्टी में, आपकी पार्टी में जो लोग शामिल हो जाएं, आप सारे उनसे केस बंद, और जो आपके खिलाफ लड़ाई लड़े, जो इस देश के लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई लड़े, उसके लिए जेल।
अरे बिल्कुल आदिल जी, देखिए आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, बिल्कुल यकीन करिए, आपको यकीन हो ना हो देश की बाकी व्यवस्थाओं पर, लेकिन आपके एक एक सवाल का जवाब बड़े स्पेसिफिकली दिलवाने की कोशिश कर रही हूं मैं इस वक्त शहजाद पूनावाला जी से।
ये कहां का कानून है?
बेशक मेरे सवाल छूट जाएं, उन सवालों का जवाब आए ना आए।
पर ये सारा तो झूठ बोल रहे हैं बैठकर, सारा झूठ बोल रहे हैं, तो सारा झूठ ही तो बोल रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अभी एक शब्द कहा था डकैती और बकैती, ये बकैती और डकैत लोग हैं।
एक सवाल और रह गया, <laughs> एक सवाल और रह गया। 2014 में, 2014 के जिस मसले का जिक्र आप कर रहे हैं, अब रुकिए आदिल जी, सुनिए ना एक मिनट। आदिल जी, कौन सा पैमाना है जिसमें आप ये तय कर लेते हैं कि ये झूठे और आप सच्चे? 2014 तक आपका स्टैंड क्या था लालू यादव के लिए? घूमकर आ गई मैं शहजाद जी के सवाल पर, क्या था आपका स्टैंड? 2014 की बात कर रहे हैं ना आप बार बार, क्या था आपका स्टैंड?
मैं तो आपको बहुत सारी लंबी लंबी फहरिस्त बताई, इनसे पूछे उस पर इनका क्या स्टैंड था, इनसे पूछिए ना।
अरे मेरा सवाल,
और हमको अपनी पार्टी को अब लालू प्रसाद या, एक मिनट एक मिनट एक मिनट जवाब सुन लीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
आम आदमी पार्टी कोई लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी में मर्ज नहीं होने जा रही है।
हाँ।
इस देश के लोकतंत्र को, संविधान को, संवैधानिक एजेंसियों को बचाने के लिए हम सारे लोग एक साथ आए हैं।
ओ
इनकी तरह हम ED, सीबीआई एजेंसियों के जरिए तोड़ तोड़ कर सरकारें थोड़े बना रहे हैं।
मैं सर
हाँ ठीक है, अब
हमारे इनके हमारे उनकी राजनीतिक विचारधारा अलग अलग है, पर हम
मैं
चलिए आदिल जी लौट कर आऊं आपके पास और आपसे प्लीज ये समझूंगी कि ये देश को बचाना है तो भ्रष्टाचार से बचाइएगा कि नहीं बचाइएगा?
लोग इस देश को बचाने के लिए एक साथ खड़े हैं।
जो भ्रष्टाचारी थे वो कैसे आपके साथ हो गए, इस पर जवाब दीजिएगा। पहले आप 2014 की घटना का जवाब दे दीजिए।
बिल्कुल बचाएंगे, बिल्कुल बचाएंगे,
हाँ,
अब रुक जाइए आदिल जी।
बिल्कुल बचाएंगे।
मैं उस पर आना चाहता हूँ। 20 सेकंड मुझे अगर अनुमति दे दे मैं उस पर भी आ जाऊंगा। मैंने अभी तक कोई भी सवाल को टाला नहीं है। मैं केवल दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं कि ऑडियो टेप के ऊपर भी कोई सवाल का जवाब नहीं है। और लालू को मैंने कहा कि करप्ट बता दो, मैंने ये नहीं कहा कि मर्ज किए, मैंने कहा करप्ट तो बता दो, तो नहीं बता पा रहे क्योंकि उनको गठबंधन रखना है, छोड़ देते। अब आते 2014 वाली घटना पर, मैं उसका भी जवाब दे देता हूँ। एक सेकंड के लिए मान लेते हैं प्राची जी कि इस पर कोई भी कानूनी कार्रवाई दिल्ली पुलिस ने, हमारी सरकार ने नहीं की। 14 से 24 के बीच में इन्होंने एक भी बार क्रिमिनल कंप्लेंट कोर्ट में फाइल करके उस पर कार्रवाई नहीं करवाई। चलो इनके पास तो पंजाब की सरकार भी आ गई, करप्शन का मामला केवल दिल्ली में नहीं है, आप कहीं पर भी देश में कर सकते हैं। पंजाब में एफआईआर करवा के उसको गिरफ्तार करवाते, इसका मतलब वहां पर भी कुछ दाल में काला है, इसलिए वो कोर्ट में नहीं ले गए मामला। चौदह से चौबीस तक दस साल इतने बड़े वकील थे प्रशांत भूषण, चलो वो बाद में निकल गए पर पहले तो थे ना। और आजकल तो अभिषेक सिंघवी के शराब के घोटालों के केस लड़ते हैं तो उन्हीं से करवा देते शिकायत। क्रिमिनल मान लो कि कोई एजेंसी पुलिस एफआईआर ना करे तो आदमी के पास एक ऑप्शन होता है कि क्रिमिनल कंप्लेंट कोर्ट में करवा दे, तो क्यों नहीं करवाया चौबीस तक? अगर की है तो बता दीजिए। इसका मतलब कि वो भी मामले में कुछ ना कुछ गड़बड़ी थी और इसलिए मैं मांग रहा हूं ऑडियो टेप जो सौरभ जी ने बोला था पर वो नहीं दे पा रहे और लालू जी को करप्ट भी नहीं बोल पा रहे। अब आते हैं मुद्दे पर। देखिए ऐसा है प्राची जी, एक लालू प्रसाद नहीं, लालू प्रसाद तो चौदह की बात हो गई। आपको पता है अब जब ये गठबंधन में है तो डीएमके के नेता पॉन मुड़ी तीन साल के लिए कन्विक्ट हुए भ्रष्टाचार के मामले में। इस पर बता दीजिए मान्यवर कि आप जीरो टॉलरेंस ऑफ करप्शन बोलते बोलते आए थे राजनीतिक पटल पर, आज दो दो व्यक्ति करप्ट है। चलिए छगन भुजबल से लेकर अजीत पवार पर तो आरोप है, प्रत्यारोप चलता रहेगा, ऐसे आरोप प्रत्यारोप बहुत होते हैं, पर आप मुझे बताइए कन्विक्टेड करप्ट, क्योंकि आपने संविधान की बात की और संविधान के तहत कोर्ट के माध्यम से चार बार कन्विक्ट हुए लालू प्रसाद, पहली बार कन्विक्शन दो हज़ार तेरह में, जेएमएम के तीन सांसद पहली बार कन्विक्शन 97 में जो आपके साथ है, उसके अलावा कोर्ट ने इनको राहत नहीं दी है, कोर्ट ने आज तक मनीष सिसोदिया को राहत नहीं दी है। अब मैं आना चाहता हूं कि एक दूसरे मुद्दे पर, देखिए क्या है ये मामला है, दस पंद्रह सेकंड और, ये मामला है पॉलिटिकल कन्वर्जन का।
आ रही हूं आदिल जी, आ रही हूं।
पहले क्या कहते थे, बच्चों की सौगंध खाते हैं कांग्रेस के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, बच्चों की सौगंध खाते हैं शीश महल नहीं बनाएंगे, बच्चों की सौगंध खाते हैं कि हम लोग वो नहीं करेंगे जो दूसरी पार्टियों पर आरोप लगाते थे। आज वो सारे यू टर्न करने के बाद लालू प्रसाद यादव की संगत में है, सोनिया गांधी की संगत में। इसलिए आदिल जी मैं आपसे एक ही सवाल पूछना चाहता हूं, arvind kejriwal ने जब सोनिया गांधी को भ्रष्ट कहा या लालू को भ्रष्ट कहा तब वो गलत थे, या आज ऐसी परिस्थितियां और लोकतंत्र बचाना, खैरा जी की गिरफ्तारी पर तो कांग्रेस बोलती है आप लोकतंत्र मार रहे हैं, तम बंगाल में कांग्रेस कहती है तृणमूल लोकतंत्र को मार रही है, और केरल में कहती है कि लेफ्ट मार रही है, और आप लोग सब आकर लोकतंत्र बचा रहे हो।
ठीक,
वाह,
बोलिए आदिल जी, दीजिए जवाब दीजिए। मैं कोई सवाल ऐड नहीं करूंगी क्योंकि मेरे सवाल का जवाब तो आएगा नहीं आदिल जी, तो इन्हीं के सवालों का जवाब, इन्हीं के आरोपों का जवाब दीजिए।
लालू पर करप्ट या नहीं,
नहीं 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 नहीं, मेरा आपने आप इन्होंने इन्होंने बड़ा सवाल पूछ लिया। मैं इनसे एक सवाल पूछता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने नीतीश कुमार जी के बारे में जो उन्होंने विधानसभा में बोला था उसके बारे में सार्वजनिक मंच पर पता नहीं क्या क्या बोला था।
उसका भी जवाब
अब ये बताएं कि जो बयान नीतीश कुमार जी ने विधानसभा, क्योंकि बिहार की बात है इसलिए बिहार पर ले जा रहा हूं,
हम्म
ठीक,
तो जो विधानसभा में बोला था वो सही बोला था या गलत बोला था, एक चीज ये बता दें।
जवाब दे,
दूसरी चीज, मैं यहां वहां की बात नहीं कर रहा हूं, शहजाद पूनावाला ने नरेंद्र मोदी जी के बारे में जो बोला था वो भी बता दें।
जुमलेबाजी करने में मैं मोदी जी को नंबर वन घोषित करता हूं, बहुत अच्छी जुमलेबाजी करते हैं, पर जमीन पे क्या हकीकत है वो आम आदमी से पूछिए जो सत्तर रुपए की दाल खाता था और ये लोग नारे लगाते थे, आज वो दाल कितने की बिक रही है।
इसका भी जवाब दे देता हूं। चलिए
और इनका एजेंडा क्या है
ठीक है, चलो ठीक है आदिल जी, आदिल जी
मैं जवाब दे दूं?
कि लव जिहाद हो रहा है।
ठीक है, मैं जवाब दिलवा देती हूँ, इस बात का भी जवाब दिलवा देती हूँ।
ठीक है, नीतीश जी पे और इस पे भी जवाब दे देता हूं।
अब अब एक मिनट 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 एक मिनट
और बहुत सारे, बहुत सारे बात। हाँ बोलिए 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 बोलिए।
आदिल बोलिए भाई, परेशान मत हो, आप ही बोलो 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 बोलो।
एक मिनट एक मिनट। शहजाद पूनावाला ने कहा कि नरेंद्र सर, अरे सुन लो भाई साहब, परेशान कौन है मुझे पता है।
बोलो बोलो बोलो।
शहजाद पूनावाला ने कहा कि नरेंद्र, नरेंद्र मोदी जी कच्चे पक्के हिंदू हैं। मैं आज इनसे पूछना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी हिंदू हैं या नहीं हैं?
ठीक
दूसरी बात, इन्होंने कहा सुषमा स्वराज की बेटी को ये सारे लोग पैसे देते थे, विजय माल्या और पता नहीं किसका किसका नाम बताया था, वो पैसे देते थे या नहीं देते थे?
ठीक है, ठीक,
तो तीसरी चीज, और एक सवाल और पूछा था, नीतीश कुमार जी ने जो विधानसभा में महिलाओं के खिलाफ बोला था, जिसको देश के प्रधानमंत्री और आपके नेता ने कहा कि बहुत गलत बोला, कार्रवाई होनी चाहिए, कब कार्रवाई कर रहे हो और उनके साथ गलबहियां क्यों किया, इस पर भी
हम्म, ठीक,
हाँ
जवाब दे दीजिए।
मैं जवाब दे देता हूं। ठीक है,
तीन सवाल
आदिल जी सुनिए, मैं
मैं जवाब
पर जवाब दे दीजिए।
जवाब दिलवा रही हूँ।
दे देता हूं, प्राचीन छोड़ दीजिए, मैं जवाब दे देता हूं।
नहीं, मैं, मैं, मैं उनसे सवाल नहीं ले रही, मैं जवाब दिलवा रही हूँ। आदिल जी बस एक आश्वासन दे दीजिए मुझे अभी अभी, ताकि मेरे दर्शक भी देख रहे हैं। जैसे ही शहजाद पूनावाला जवाब देंगे, आप लालू यादव पर जवाब देंगे, आप ये बताएंगे कि कैसे विधायकों को तोड़ने की कोशिश की गई और ED के मामले में आप कोर्ट क्यों नहीं गए, ये भी बताइएगा। ठीक है, जवाब दीजिएगा, आरोप मत लगाइएगा।
मैंने, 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 मैंने आपको,
बोलिए
अब आदिल भाई, आदिल भाई मेरा समय है, आदिल मेरा समय है।
हाँ ले लीजिए, ले लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, नीतीश जी पर, नीतीश जी ने जो विधानसभा में बोला, आज भी मैं बोल रहा हूं, एकदम गलत बोला। उस समय पर स्मृति ईरानी जी से लेकर बाकी हमारे नेताओं ने, मैंने भी उसका खंडन किया, इन लोगों ने बचाया, एक समय पे एक स्टैंड नहीं लिया और उसके दबाव में, हमारे स्टैंड के दबाव में नीतीश जी ने माफी मांगी और हम स्वीकारते कि उन्होंने माफी मांगी और गलत बोला, और आज भी मैं कहता हूं गलत बोला। आपने उस समय पर क्यों स्टैंड नहीं लिया और कांग्रेस ने भी नहीं लिया? चलिए छोड़ देते इस बात को। अब इन्होंने मेरे दो स्टेटमेंट सुनाए, मोदी जी के विषय में, हिंदू होने के विषय में और मोदी जी के और भी दो तीन विषयों पे। मैं आपको बता रहा हूं, ऐसे तो कई सारे वीडियोस मेरे डॉक्टर करके इन्होंने डाले हुए हैं, परंतु अगर ये जेन्युइन वीडियो भी है, मैं मानता हूं कि मैंने गलत बोला। मैं कांग्रेस में था, कांग्रेस में होने की वजह से तब मेरे पे दबाव डाला जाता था ये बोलने के लिए। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप पर दबाव आ गया है इसलिए आप लालू को करप्ट और सोनिया को करप्ट नहीं बोल पा रहे हैं? मुझ पर तो कांग्रेस ने दबाव डाला था और कैसे कैसे दबाव डाले थे, मैं जब अपनी किताब लिखूंगा आदिल जी पहली प्रतिलिपि आपको भेजूंगा ताकि आपको पता चले कि एक पसमांदा मुसलमान के साथ क्या किया जाता है। पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, और आपको तो मुझसे हमदर्दी भी होगी, पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप पर क्या दबाव है कि लालू को करप्ट नहीं बोल पा रहे, सोनिया को करप्ट नहीं बोल पा रहे, पवन मोदी को करप्ट नहीं बोल पा रहे, जबकि ये कन्विक्टेड है? बताइए।
बोलिए आदिल जी।
देखो, मैं तो ये पूछ रहा हूं कि नीतीश कुमार जी के खिलाफ हमने तो, हमको पता है उन्होंने गलत बोला, उसमें आपने कौन सी नई बात बता दी कि नीतीश कुमार जी ने गलत बोला था?
ट्वीट किया था क्या एक भी?
वो तो सबको, पूरे देश को पता है उन्होंने गलत बोला था।
एक भी ट्वीट हुआ था क्या?
आप कार्रवाई कब करेंगे ये तो बताइए। आप सुन लीजिए, आप कार्रवाई कब करेंगे?
कहां चले गए?
अब आपके साथ वो आकर खड़े हो गए तो नीतीश कुमार जी की तारीफों में, तारीफों में, तारीफों में पुल बांधने लगे। अरे भैया, 2014 आपके ऊपर दबाव डाला गया, जब तक कांग्रेस की सरकार थी तब तक तो आप सत्ता का सुख भोग रहे थे, उस वक्त आपने आके क्यों नहीं बोला?
अब मैं इंतजार कर रही हूं कि आप टॉपिक पर कब आएंगे।
आज आप IndiaTV पर बैठ के बोल रहे हो, आपके ऊपर दबाव डाला जा रहा था, आपके ऊपर दबाव डाला जा रहा था।
टोकूंगी नहीं आपको क्योंकि आपको बुरा लगने लग जाता है।
<laughs> मुझ पे डिबेट हो गई भाई।
नहीं नहीं, देखिए, हम देखिए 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 लालू जी वाली बात पर जो आप पूछ रहे हैं, हम बार बार ये कहते हैं,
हम्म हम्म
क्या
हम्म हम्म
हमेशा हमने ये कहा कि हमारी विचारधारा, कांग्रेस की विचारधारा, लालू प्रसाद यादव जी की विचारधारा, समाजवादी पार्टी की विचारधारा अलग अलग है, पर हम इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, इस देश के संवैधानिक एजेंसियों के,
करेक्शन, करेक्शन करती हूं, मैंने विचारधारा पर सवाल नहीं पूछा। अरे रुकिए ना आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, विचारधारा पर कोई सवाल नहीं पूछ रहा था।
अरे जब देश बचेगा प्राची जी, जब सुन लीजिए, जब देश बचेगा तभी तो कुछ बचेगा।
अरे सर, देश भ्रष्टाचारियों से बचाइएगा कि नहीं बचाइएगा? आदिल जी, अग्रेशन में आ जाते हैं सर आप तो तुरंत ही।
अरे देश बचेगा। अरे भ्रष्टाचार, छगन भुजबल से बड़ा भ्रष्टाचारी कौन है?
अरे लेकिन अग्रेशन भ्रष्टाचार पर कहां चला जाता है?
हेमंत बिस्व।
ये देश भ्रष्टाचारियों से बचाएंगे कि नहीं बचाएंगे?
नहीं नहीं नहीं, नहीं आप गलत पूछ रहे हैं। बिल्कुल बचाएंगे हम, छगन भुजबल जैसे भ्रष्टाचारियों से बचाएंगे इस देश को। प्रधानमंत्री ने जी ने अजित पवार को भ्रष्टाचारी बताया था, उससे इस देश को बचाएंगे।
सर ये कैसे हो जाता है? आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी, आदिल जी सुनिए ना प्लीज, ऐसे नहीं चर्चा कर पाऊंगी मैं।
गृह मंत्री जी ने हेमंत बिस्व शर्मा को भ्रष्टाचारी बताया था, उससे इस देश को बचाएंगे।
लालू की बात करती हूँ, छगन भुजबल पर चले जाते हैं।
बिल्कुल बचाएंगे देश को।
और सुनिए ना सर, मैं मैं इन लोगों पर बात करती हूँ, मैं आपसे कहती हूँ कि दिल्ली में आपके विधायकों को कैसे तोड़ा, तो आप महाराष्ट्र की बात करने लगते हैं, आप बिहार की बात करने लगते हैं, आप दूसरे स्टेट्स की बात करने लगते हैं।
अरे क्यों नहीं जाना है भाई, जाना तो पड़ेगा प्राची जी ना।
ऐसे थोड़ी ना होता है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली पर जवाब दीजिए, लालू पर बात करें तो लालू पर जवाब दीजिए।
नहीं नहीं, हम हम तो दिल्ली की, हम तो हम तो दिल्ली की ही बात कर रहे हैं।
हम्म
हमने इनसे एक, एक सवाल पूछा था, उस पर दाएं बाएं उत्तर दक्षिण उन्होंने जवाब दे दिया। हमने तो एक सिंपल सा सवाल पूछा था कि भैया शेर सिंह डांगर के खिलाफ आखिर आज तक कोई कार्रवाई क्यों नहीं की? हमने तो वीडियो भी दिया था, हमने तो ऑडियो भी दिया था।
सारे सवाल आप ही पूछिए, सारे सवाल आप ही पूछिए।
अब यहां से लेके पंजाब तक चले गए। 2014 से तो आपकी ही सरकार है ना, तो आप पंजाब घुमा रहे हो मुझे।
सर सुनिए ना एक सेकेंड, आम आदमी पार्टी, सर एक मिनट, आम आदमी पार्टी की सरकार, दिल्ली की सरकार तो विक्टिम सरकार है, सब कुछ गलत हो रहा है। आपसे आप आप ही सवाल पूछेंगे इस देश में, आप ही बताएंगे क्राइम ब्रांच को कि उसे कैसे काम करना है, आप ही बताएंगे ED को कोई कैसे काम करना है। बाकी सब संस्थाएं जैसे तैसे कहीं भी कैसे भी काम करें, लेकिन दिल्ली में वो आपके हिसाब से काम करेंगी, ऐसा है ना?
ना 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 ना, देखिए हम नहीं बताएंगे। इस देश का संविधान बताएगा, इस देश का जनतंत्र बताएगा, इस देश की जनता बताएगी। और वो जनता बता रही है, वो जनतंत्र बता रहा है, वो संविधान बता रहा है।
सर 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 ये सुनिए, आदिल आदिल जी, आदिल जी मुझे बार बार टोकना ना आपको अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे आना पड़ रहा है।
और आज पूरी पूरा देश और पूरी दुनिया देख रही है कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी इस देश के एजेंसियों का गलत तरीके से इस्तेमाल कर कर सरकारों को तोड़ रही है।
अरे उसी देश की जनता के सामने, रुकिए ना, उसी देश की जनता के सामने आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जनता तो नहीं आई थी आपसे पूछने, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने जनता को बताया कि जी हमारे साथ गलत हो रहा है, हमारे सात विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए ऑफर हुए, टिकट ऑफर हुआ।
अरे तो हम
रुकिए ना एक मिनट। फिर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद सोशल मीडिया पर उसे जग जाहिर कर दिया, आपके राष्ट्रीय संयोजक, मुख्यमंत्री दिल्ली के, उन्होंने इसे जग जाहिर कर दिया। तो इस ये बताने में क्या दिक्कत है कि कौन है, कैसे है, किसने तोड़ा, कौन सात विधायक हैं, तो आपको एकदम तुरंत बता देना चाहिए।
नहीं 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 नहीं, हम हम बिल्कुल बता देंगे। हम सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं।
अरे
हम दिल्ली की जनता को और देश की जनता को बिल्कुल बताएंगे। आप बिल्कुल परेशान मत होइए, हम हंड्रेड परसेंट बताएंगे। और प्राची जी आपको भी बताएंगे।
हम्म बिल्कुल बताइएगा सर, मैं तो इंतजार कर रही हूँ, मैं तो इंतजार कर रही हूँ।
हमको सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं, वक्त आने दीजिए। हमारे पास हमारे पास हमारे पास जो भी सबूत है
मैं
हाँ
हम देश की जनता के सामने रखेंगे।
अब ये तो ये तो मन ये तो मन ये तो
शहजाद पूनावाला के सामने बताने की
प्राची जी मुझे आने
मनमाना तरीका हो गया ना आदिल जी कि जब मन करेगा वैसे ही करेंगे,
ज़रूरत नहीं है, ये बैठकर फिर अभी यहाँ झूठ बोलेंगे। नहीं नहीं
आने दीजिए, आने दीजिए।
चाहे इस देश के तमाम संस्थान आ रही बस इस देश के तमाम संस्थान आपसे कुछ भी करते रहे, लेकिन आप अपने मनमाने तरीके से करेंगे।
नहीं, मनमाना क्या है? मनमाना, ओह, मनमाना क्यों है? अरे देश की ज, दिल्ली की जनता ने, नहीं नहीं
आप दे दीजिए शहजाद पूनावाला जी जवाब।
आदिल भाई आ, मैंने काफी लंबे समय तक आपकी बात सुनी।
देखिए दिल्ली की जनता ने, दिल्ली की जनता ने हमको चुनकर
आदिल भाई, आदिल भाई, आदिल भाई, डिबेट में ऐसे
रुक जाइए
भेजा है और
आखिरी
प्लीज, रुक जाइए
दिल्ली की जनता को हम बता
दौर में ऐसे मत कीजिए।
आदिल जी, समय मेरे पास खत्म हो रहा है, रुक जाइए, आप जवाब ले लूं।
देंगे।
आदिल भाई, इतनी अच्छी डिबेट चली है और मैं उम्मीद करता हूं कि कोई एक आध और जेल चला गया तो आप भी मंत्री बन जाए। अब मेरी बात सुन लीजिए दस सेकंड।
बस आप सच बोलिएगा, बस आप सच बोलिएगा।
<laughs> अरे भाई आपके लिए अच्छा बोला है भाई, अच्छा बोलना भी गुनाह हो चुका है, और वो भी देखो मुसलमान भाई के लिए बोला है, अपने मुसलमान भाई के लिए अच्छा बोला है, उसमें भी आपको परेशानी।
अरे आप टिकट ले आओ इस बार, राज्यसभा तो जा नहीं पाए आप। आपने इतनी गाली दी मोदी जी को, इतनी गाली दी मोदी जी को कि आपके गुनाह अभी माफ नहीं हो रहे।
अच्छा आदिल भाई, ऐसे मैंने आपके बीच में नहीं बोला, आदिल मैंने
अरे भैया मोदी जी को तो बताया नहीं,
अच्छा रुक जाइए आदिल जी,
बीच में नहीं बोला।
पहले आप मोदी जी को बताओ
आदिल जी,
अरे इनका संजय सिंह लाइट ही शुरू हो जाता है भाई, ये
हिंदू थे कि नहीं है,
आदिल
चिल्लाने लग
आपने बताया
आदिल
जाते हैं।
नहीं। नहीं नहीं, आपने
जी, आदिल जी, आदिल जी, बहुत अच्छे से डिबेट गई है,
मैंने आपके बीच में एक भी शब्द नहीं बोला, मैं अपने समय पे बोल रहा हूं।
आपने इतना सारा, आप इतना मोदी मोदी कर रहे हो, आपको ना टिकट मिला ना राज्यसभा गए, बेचारों की तरह
बहुत अच्छे से डिबेट गई है। आदिल जी, आदिल जी, मैं सुनाई पड़ रही हूँ क्या? मैं भी सुनाई नहीं पड़ रही हूँ।
नहीं वो सुनाई दे रहा है पर वो
बैठे हुए हैं, क्या
आदिल जी, आदिल
करेंगे, उनको
बोलूं।
जी रुक जाइए।
इंस्ट्रक्शन आ चुका है।
देखिए मैं मैं फिर ऐसे नहीं कर पाऊंगी ना, फिर मुझे आवाज थोड़ी कम करवानी पड़ेगी, वो मैं चाहती नहीं हूँ। बहुत अच्छे से डिबेट जा रही है, आखिरी वक्त में भी जाने दीजिए प्लीज, दो मिनट बोलिए शहजाद जी,
नहीं नहीं, ना ना ना, देखिए शहजाद भाई, शहजाद भाई की एक बुरी आदत है, शहजाद भाई की एक बुरी आदत है, तुरंत पर्सनल हो जाते हैं।
आदिल भाई, मैंने आपके बीच में एक भी शब्द नहीं बोला और डिबेट देखने वाले बहुत सयाने हैं, तो इसलिए आप थोड़ा सा तीस सेकंड।
आप पर्स, आप जो ये पर्सनल होते हैं ना, जब पर्सनल होते हैं, जब पर्सनल होते हैं तो पर्सनल सहने की
आवाज थोड़ी कम कर दीजिए आदिल जी की, बोलिए बोलिए बोलिए, अब उनकी आवाज नहीं आएगी।
आपने तो मुझे क्या क्या नहीं पर्सनली कहा, मैंने एक भी शब्द पर्सनली कहा।
क्षमता भी रखिए।
एनीवेज, मैं अभी उन्होंने आपको आश्वासन दिया प्राची जी, और IndiaTV आज इस ऐतिहासिक डिबेट को,
मैं, मैंने तो वही बताया जो आपने बोला था।
हम्म,
IndiaTV प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अनुशासित डिबेट को प्रमोट कीजिए।
आवाज नहीं आएगी, आप बोलिए ना प्लीज बोलिए।
मैं आपको कह रहा हूं ये ऐतिहासिक डिबेट है प्राची जी, आप एक ऐतिहासिक क्षण के गवाह हैं। आज की डेट को नोट करके IndiaTV इसको आर्काइव में डाल दे कि इन्होंने कहा कि कुछ समय में उपयुक्त समय पर हम बता देंगे, तो इसका मतलब
एक ऑडियो टेप की सौरभ जी बात हो रही थी, उसके लिए अभी तक कुछ नहीं बताया हमारी पार्टी। सही समय पे सब कुछ आपके सामने रखेंगे।
अब ये डेढ़ साल पहले कहा था, अब और डेढ़ साल मांगेंगे, क्योंकि ये ऑनगोइंग ऑफेंस है। पब्लिक सर्वेंट को घूस देने की जानकारी होना ये एक ऑफेंस है, अगर आप उसका अपराध रिपोर्ट करा के उस पर कार्रवाई नहीं करवाते हो, क्योंकि आप लोग पब्लिक सर्वेंट है।
ठीक
इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप डेट लाइन दे दीजिए। और दूसरी बात, हाथ जोड़ के, लालू जी करप्ट है, विचारधारा की बात नहीं है, विचारधारा छोड़िए ना, कोर्ट द्वारा कन्विक्टेड करप्ट है और उसके साथ बैठ के आप बाकी के करप्शन पे <laughs> कार्रवाई करेंगे।
नहीं, अब अब शहजाद जी मेरे पास मेरे पास अब समय समाप्त हो गया है, समय समाप्त हो गया।
वाह।
आदिल जी अब नहीं आ पाऊंगी, इन सवालों के जवाब में जानने की कोशिश कर रही थी, आए नहीं, रुक जाइए अब।
मोदी जी हिंदू हैं कि नहीं है ये बता दो।
बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का मेरे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए।